Yazeed ki qabr kaha hai? इस तरह से यज़ीद की मौत हुई, जिसे दुनिया में तो सजा मिली ही, आखिरत में भी मिलेगी। और उसके बाद जालिम यज़ीद को मुल्क शाम में दफन कर दिया गया। आज भी यज़ीद बदबख्त की कब्र मौजूद है और लोग उस कब्र को देखकर लानत करते हैं। और इसी के बारे में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया है कि कुफ्र की हुकूमत तो कायम हो सकती है, लेकिन जुल्म की हुकूमत हरगिज़ नहीं चल सकती। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, यज़ीद आज पूरी दुनिया के लिए सबक बन गया कि इस ज़मीन पर अगर कोई भी शख्स जुल्म करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसका नामो निशान इस दुनिया से ख़त्म कर देगा और आने वाली नस्लों के लिए उसे सबक बना देगा कि लोगों को ये मालूम हो जाए कि जुल्म करके कुछ दिन के चैनो सुकून का अंजाम क्या होगा। जिस तरह यज़ीद मलून ने सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर जुल्म किया और उस खानदान पर जुल्म किया जो अल्लाह ताला का सबसे महबूब खानदान था और उन पर ज़्यादती की, तो अल्लाह ताला ने उस जालिम को पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। दोस्तों, अगर आप करबला का पूरा वाकया पढ़ेंगे तो आपकी आंखों से आंसू निकल आएंगे। यज़ीद जालिम ने जुल्म की इंतहा को पार कर दिया था। करबला के मैदान में प्यारे नबी के खानदान पर बहुत जुल्म और ज्यादती किया उस जालिम ने, लेकिन अल्लाह के नवासे इमाम हुसैन उसे आखिर तक हक और सच की राह दिखाते रहे। अगर इमाम हुसैन सिर्फ अल्लाह की बारगाह में उस जालिम के लिए दुआ कर देते तो वो जालिम और उसकी फौज वही काक में मिल जाती। इमाम हुसैन की शान तो बहुत अजमत और फजीलत वाली है। अगर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान बयान करने लगे तो वक्त खत्म हो जाएगा, लेकिन उनकी शान और मर्तबे को बयान नहीं किया जा सकता। बस एक अल्फाज में कह दूं कि तो बिना इजाजत जिब्राईल भी उनके घर आते नहीं थे। सुबहान अल्लाह भी इमाम हुसैन की शहादत पर दुनिया के लिए एक सबक है कि कभी भी जुल्म के आगे न झुकना, हमेशा सच और हक के साथ खड़े रहना। मोहतरम अजीज दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि यज़ीद की मौत कैसे हुई। यज़ीद की मौत बहुत ही इबरतनाक तरह से हुई। ये बहुत बड़ी मिसाल है कि आज इस ज़माने में यज़ीद की कब्र को कोई नहीं जानता, ना ही उस मलून के बारे में कोई बात नहीं करता है। और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का चर्चा हर घर में है, हर मोहल्ले में है और पूरी कायनात में है। और इमाम हुसैन के रोज़े मुबारक पर जाने के लिए करोड़ों अरबों लोग तरसते हैं। दोस्तों, किसी शायर ने क्या खूब कहा है, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यज़ीद है, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यज़ीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। करबला की जंग का अंजाम देखिए, करबला की जंग का अंजाम देखिए। बेघर यज़ीद हो गया, घर घर हुसैन है।
आखिर में अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अगर हमारे लिखने या पढ़ने में किसी भी तरह की गलती हुई हो तो अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी के सदक़े में माफ़ करे। अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमें इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बताए हुए रास्तों पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें हर बुरे काम बुरे आमाल से बचने की तौफीक अता फरमाए और हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेक काम करने तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।